दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपने गाड़ी का क्लच दबाते हैं और आप क्लच दबाकर जब अपने गाड़ी का क्लच छोड़ते हैं उस समय अगर आप अपने एड़ी को पीछे नहीं लाते हैं तो आपको गाड़ी चलाने में क्या परेशानी होगा वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों चलता हूं क्लच की तरफ और आपको मैं समझाता हूं। दोस्तों ये है आपके गाड़ी का क्लच। मानो आप गाड़ी चलाते समय इस तरह से अपने क्लच को दबाते हैं और आप जब दबाते हैं तो आप अपने एड़ी को इस तरह से उठाकर पीछे लाते हैं। अगर आप इस तरह से एड़ी को उठाकर पीछे नहीं लाते हैं तो आपको क्या दिक्कत होगा वही मैं आपको बताने वाला हूं। अब देखिए ये क्लच है और ये मेरा एड़ी है, तो मैं अपना दूसरा पैर एड़ी के एकदम ठीक पीछे लगा देता हूं। अब मैं अपने गाड़ी का क्लच पूरा प्रेस करता हूं। प्रेस किया, अगर एड़ी उठाकर पीछे लाता हूं तो बराबर उसी जगह पे वापस फिर मेरा एड़ी आ जाता है। अगर मैं दोस्तों एड़ी को नहीं उठाता हूं, इस तरह से क्लच को रिलीज करता हूं, एक बार कर लिया, ट्रैफिक में गाड़ी आगे बढ़ी, वापस फिर मैं प्रेस करूंगा, फिर वापस गाड़ी आगे बढ़ेगी, फिर वापस मैं छोड़ के वापस फिर प्रेस करूंगा, तो क्या होगा दोस्तों देखिए अब ये मेरा पैर जो है, पैर का एड़ी इस पैर से कितना दूर हो गया। तो दोस्तों हो गया ना प्रॉब्लम गाड़ी चलाते समय। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपसे कहना चाहता हूं, जब कभी भी आप क्लच को दबाएं इस तरह से तो एड़ी उठा करके पीछे लाएं। कभी भी ऐसा गलती ना करें कि क्लच दबाने के बाद इस तरह से क्लच को रिलीज करें, फिर वापस क्लच दबाएं, फिर रिलीज करें, फिर वापस क्लच दबाएं। इतना गैप हो जाता है, फिर आपको गाड़ी चलाने में दिक्कत हो जाएगा। अगर आपको जानकारी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।